देखें मैंने यहाँ पे स्टार लगया है, स्टार फ्रेंस एक्चुली में वाइल्ड कार्ड होता है और वाइल्ड कार्ड क्या होते हैं इसकी पूरी इंफोर्मेशन में आपको नेक्स्ट आने वाले फ्यूचर वीडियो में दे दूंगा तो दोस्तो जैसे कि मैंने इस वीडियो में आप सबसे प्रोमिस किया था कि मैं वाइल्ड कार्ड भी आप सबको जरूर सिखाऊंगा तो इसलिए आज का ये वीडियो वाइल्ड का सोलो वीडियो है जो आपको जरूर पसंद आएगा अमस्कार दोस्तो मैं हूं गोविन और आप देख रहे हैं कॉम ट्यूटर तो दोस्तो वाइल कार्ड पर सबसे पहला सवाल कि वाइल कार्ड होते क्या है दोस्तो ये वाइल कार्ड सबसे ज्यादा हेल्फुल होते हैं जब आपको कोई value exact पता नहीं होती है मतलब आप कोई doubtful value सर्च करना चाहते हैं तब wildcard आप उसमें use कर सकते हैं अब दूसरा सवाल कि ये wildcard कितने तरह के होते हैं दोस्तो वैसे तो wildcard दो तरह के होते हैं पहला asterisk और दूसरा question mark अब एक तीसरा wildcard भी आता है ये होता है till day जब आप उन दोनो wildcard को use करते हैं as a text तब इसका use होता है लेकिन अब तीसरा सवाल आता है कि इनका use कैसे होता है तो उसके जवाब के लिए हमें चलना होगा अपनी excel seat पर तो देखिए दोस्तो अभी हमाचुके अपनी excel seat पर और यहाँ पर जैसे कि मैंने अभी बता है आपको जो सबसे पहला wildcard होता है question mark दूसरा stress और तीसरा tilde question mark होता है इसका use होता है दोस्तो single character के लिए जैसे कि आपको दोना है smith या smith तो आपको अगर spelling exact पता नहीं है तो आप यहाँ sm के बाद question mark डाल दीजिए और फिर th उससे यह वाले result आपको पास आड़ेंगे तो यह question mark है यह सिर्फ ए character के लिए होता है यहाँ पर यह काम कर रहा है आई और y के लिए उसी तरह फिर जो दूसरा wildcard है वो है asteris यह use होता है friends multiple character या multiple sentence या फिर वर्ड के लिए for example देखें यहाँ पर मैंने लगाया star और फिर east इस्टार इस्ट का मतलब है कि इस्ट से पहले कितने भी character का word या sentence हो सकता है जैसे यहाँ पर नोर्थ इस्ट साउथ इस्ट यहाँ इसको इन नोर्थ या साउथ से मतलब नहीं है यहाँ पर इसका पूरा जो concentration है वो इस्ट पर है उससे पहले वाले sentence या वो character पर नहीं है तो तीसरा wildcard है वो है टिल्डे इ जूज करते हैं इन दोनों के बाद से देखिए मैंने यहाँ पर लिखता है जब आप किसी text को ढूण रहे हो और उस text में already question mark या फिर star है तब आपको अपने search value में टिल्डे को लगाना पड़ेगा ताकि आप Excel को भता सको कि आप जो star या फिर question mark को ढूणना चाहते हो वो question mark को रिस्टार एक text है ना कि वाइल उड़ाएगा कैसे देखिए यहाँ पर अगर आपको ढूणना है f y 06 question mark यहाँ पर इस result में question mark है और आपको यह value ढूणनी है तो आपको search value में डालना होगा f y 06 tilde question mark तो यहाँ पर जो यह question mark है यह text बन जाएगा क्योंकि हमने उससे पहले टिल्डे वो डाल लिया है चले इनके use हम देखते हैं का है सबसे पहले question mark यहाँ पर मैंने कुछ नाम लिखके हैं और मैं यहाँ पर डूणना चाहता हूँ computer वाले word को लेकिन दिखता यह है कि मेरे को computer की spelling exact याद नहीं है क्या है तो मैं c o m t u t अब इस t के बाद o है या e है वो मेरे को exact पता नहीं है तो मैं आडा लेता हूँ question mark और art अब इससे related जितनी भी values होगी वहाँ में सामने आ लेगी यह देखे यह दोनों हमने question mark में डाले थे और वही हमारे पास result आ गया है इसी तरह हम इसको use कर सकते हैं दूसरी सर्च में यानि कि अगर आप question mark एक से ज़्यादा बार लगाते हैं तो जो character है वो एक से ज़्यादा हो जाए है जैसे मैं अगर पॉम में तीन question mark लगा जाता हूँ और उसके बाद आजता हूं तो देखिए ओमिर को वही उससे related result लग कुछ company के नाम है और मैं यहां पर count करना चाहता हूं सारी private limited company को लेकिन इसमें हमारे data में limited company और private limited company दोनों है तो देखिए यहां पर मैं count करूंगा count tip से count tip लेता हूं उससे मैं पूछ रहा है range range में यहां से देता हूं criteria criteria में देखिए मैं प्राइवेट limited अगर मैं दूंगा तो वो सिर्फ उसी को count करेगा ना कि पूरी जो value है उसको यहां पर मैं एक्सल को explain करना होगा कि private limited जो आप count करोगे उससे पहले भी कुछ ना कुछ value होगी तो आप उस value को भी consider करके चलिए तो उसके लिए मैं यहां देता हूं double code में star बंद गया और अब लगाता हूं end और देता हूं यह वाली value private limited और bracket को close कर देता हूं इसका मतलब हुआ कि C4 से पहले भी कुछ ना कुछ value होगी star का मतलब है कोई ना कोई value होगी character कितने भी हो सकते हैं वो जैसे कि मैंने बताया character या sentence भी हो सकता है पूरा तो यह character से matter नहीं करते हैं star में इसलिए हम एंटर करता हूं कि मेरे को answer मिला है 5 इस तरह यह star काम करता है कि मैं आपको वीडियो में भी सम्झा चुपा होगी फिर टिल्डे की तरफ चलते हैं इस टिल्डे में देखें यहां पर जैसे मैंने आपको बताया कि जब आप question mark और star को एक text की तरह लेना चाहते है तो वहां पर टिल्डे को आपको उससे पहले यूज करना होगा जैसे इस mail ID में मैंने गलती से add the rate की जगह पर star और question mark लगा दिये हैं और मैं उनको दूनना चाहता हूं तो मैं filter open करता हूं text filter में जाता हूं content में जाता हूं यहां पर देखिये यहां पर मैं ढूनूँगा question mark वाली mail ID सबसे पहले function mark से पहले कोई value होगी तो उसके लिए मैं डालता हूं star फिर question mark होगी तो question mark क्को को अब यहां पर किष्गार की तरह ना ले इसके लिए म्हों को यहांपर डालना होगा इसके बाद डालना होगा question mark और इसके बाद कुछ ना कुछ value जरूर होगी तो फिर से हमें डालना होगा star आपको समझ में आ गया होगा मैं इस कोके करता हूँ और ज्याद आपको समझ में आ जाएगा तो पहला star था वह इस value के लिए था फिर हमने सर्च करने के लिए value दी थी यहाँ पर question mark उससे पहले हमने star को भी ढूण सकते हैं यहाँ पर मेरे को only question mark की जगह लगाना होगा star यानिकि यह जो last के और end के जो star है यह wild card है और tilde के साथ हमने जो star किया है यह एक text बन गया है आप तो मुख्य करेंगे तो देखिए हमें star वाली mail id मिल गाएगी इस तरह यह wild cards काम करते हैं friends now I hope friends आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा please वीडियो को like, share and comment जरूर करें आपकी कोई query हो तो उसको नीचे comment करें मैं reply जरूर करूंगा दोस्तो wild card के इस basic वीडियो के बाद मैं आपको कुछ इसके advance यूज भी जरूर सिखाऊंगा but उन सब के लिए आपको नीचे चैनल वाले लोगों के circle पर click करके चैनल को subscribe करना होगा और notification पाना होगा तो अगले वीडियो तक आप अपना ध्यान रखेगा दोस्तो प्लीज टेक केर कीप लर्निंग एंड गुडबाई